वेल्कम तो माई चैनल राइडवेश्टूस आप सब रुखवास हो गया थे कि अभी बारवी के बच्चे लोगों को गाए जैसा कि एक सब्चेट का एक्जाम हो चुका है इंग्लिस का काफी बच्चों का अच्छा भी गया काफी बच्चों का खराब भी गया जिसके मुझे से बहुत बच्चे लोग टेंशन में एक ऐसा सब्चेट से जो बहुत ज़ादा प्रॉब्लम से रहा है सबको बहुत ज़ादा तकलीफ दे रहा है कि मलब सर अमारा को चुछ हुआने पड़े हम सुरू से पढ़ रहे हैं सर लेकिन याद कर और और सर याद भी हो रहा है तो बच्चे अमारे तुम लोग जो भी प्रवाड करो मां मस्टू लिस मस्टू इस पोषिया मला पॉर्गनाजेसन अंप कॉमर्स एल मनेजमेंट के लिए वह सब और यह सब कोश्चन से आप लोग इस्टार्ट की और यह सब क्वेश्चन पर्दा तुमारे बोर्ड में जो सब्सक्राइब करके बढ़ाएं जो डेफिनेटली आपके एक्जाम में देखिये गई तो आपको मैं one by one explain कर रहा हूं तुम्हारा यह पेपर पैटेंट्स है जो तुम्हारा को सियम था है यह हमारा मस्टू लिश्टू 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 लि इसके बाद आपको लास्पी वीडियो में कि इसको कैसा लिखना है तो आप बात करेंके प्वोस्टू लिश्टू लोगोगों को प्रॉब्लम साते जैसे कि जो बच्चे लोगी इंग्लियू मेडियम से नहीं बढ़े लेते हैं हिंदी मेडियम के अर्थी मेडियम के रहेत सिर्फ किसा हमलों को वैसे से कोश्च बता तो कि आपको पढ़के जाए तो उसके सबसे अपने लिख पाए तो यह सबसे मैंने चप्टर वाइस प्लस वो कौन से चप्टर में कौन से केस्टरी टेक्स्बूक से कर रहा है वो समय बचा दिया आप लोगों को देखो पर सबसे आपको दो पूश्च अइडम करने का है तीन में से तीन ओपसर दे रहाएगा दो आटिट कर रहा है या आपको छे मांक्स करी करेगा एक मांक्स एक सेटी टीमाक ऑपका है जिसमें चप्टर नमर वर्म में मैंने लगो केस्टरी टेक्स्बूक के पीछे गुग ही तो केस्टरी का में दिया रहा है एक्टिवडी तो उसमें Mr.Harsal करके रहेगा क्वेश्च तो प्लोगों को कर जाने है अप लोगों उसकेबाद में question number two में दोनों important है Mr. Ram and XYZ company इन दोनों में से mostly asked पूछा गया question कि कभी कभी राम करें पूछा गया कभी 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 करें XYZ करें और उसके पाद ये question number three का मैंने लिखा नहीं क्योंकि वह उतना important नहीं है आप लोगों को वही चीज प्रवाड़ी करें जो जो आने वाला एक्साम में तो चप्टर नमर पूर खा विस हर साली एक question है उसका करने आप लोग अफे जबंड चप्टर नमर फाइल अब है करके रहेगा जिस्का अब लोग को रिफर ने का है इसका इंसर भी एक्स्लाइशन ही अगों कुछ प्रॉब्लम सरेगा एंसर होगेरे में तो मुझे कमेंट्स करके बाताना तो मैं आपको उसका इंसर भी प्रॉएड कर दूँगा उसके बाद में हमारा कोशन नमर 3 के बाद में कोशन फो रहते हैं जो कि बहुत इंपोडेंट कोशन है डिश्टी माथ करें चारने से चारव संधीयरे में तीन लिखना इसमें से जू में यह आने वाले मुस्त आने वाले स्योर्साइट जाएम में आए हैं वह अलब रांके द सब्सक्राइब आपने तीन के लिए तो बेटा कैसे रहता है कि कभी पर तुम लोगों को यह दो पूची सकते तो आपको यह नहीं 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 तो मैंने यह तीनों में से स्वाइब आपको यह दो कुछ भी पूचाते हैं लेगिन पूचेंगे ज़रूर ही बाश्ट शुर्शाद हो उसके बाद में कोचेंगे जो तुम्हारा है लाप इंसे इसमें इसमें से भी पास दो कुछेंगे जैसा मैंने उपड आप लोगों को आप ऐसे जारा रखा हो उसके बाद यह थारर कोशनीज इस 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 आपको बोर में आई आई आए लागोडे को बूट आए जो आपको बूरों के प्रीट निकर आए इसमें से आपको बोर्ड ना यह आट मार्चेरिक रहते हैं तो इसमें से आपको यही ओडर में पढ़ ला है सबसे पहला है। यह ओडर में सबसे पहला हुआ जिसका बंचे का कुछ भी नहीं हो। सबसे पहला हुआ इस्टार करेया है। इसमें पहला है। इसमें पहला है। जाट सबसे पंचेर्ड से प्तुर्ड एट है। एरा सबसे डर्ट का चेर्ड एक लुग पहला है। तो मैंने दोलों का कुश्य एक है जो तुमारा आए जो तुमको जो पॉस्टन दिया गया है वो पॉस्टन को तुमको एक्स्प्लाइशन देने गा इस्टेटमें इस राइस है तो उसके उपर आपको कम से कम एक तो पैर अग्राप लिगना पड़ेगा तो यह कोशन का जैए कोशन निकाने में पोट देखेंगा उसमें से तीन कोश्टन दिये रहें आप करना व्याप लोगों इस चार मांक का एक जश्रिभा तो इस पे आप यही स्टेप से पढ़ने सबसे पहला अप लोग देखोगे इस तूप से इस उस्ट्प से लिए बिज successful business man take a calculated risk then an entrepreneur must be an innovator उसके बाद में planning is the first function of the management and last one is a cash can be withdrawn from ATM at any time यह तुम्हारा पाच जो देगर रखों उसमें डेफिन इसके लिए आपको दो जिए जो जिस्टिफार देखिए आपको बोर्ड में है तो सबसे पहला आप लोगे मस्टू लिस्टे सबसे तयारी कीजिए उसके बाद में कोश्चन नमर्स जो आपका हो गया उसके आपका सबस्क्राइब कोश्चन अकॉर्डिंग तो में पास्पेपर गया इसके बाद में बने सब्सक्राइब कोश्चन निकाला हूं जो आपको डेफिनेटली बोर्ड में आते हमाले है तो पहला कोश्चन है हमारा एक्स्प्लें नेचर और प्रिंस पर आपने नहीं नहीं दिस आप दे बाद में नहीं कोश्चन है तो आपको यहीं स्क्राइब से तो तुब कोश्चन रणेगा यह होने बाद में आप लों को जानेगा एक प्लें थार फेर फेर हूस थार बान इस यहां राइट दुश्चन प्रॉसीजर अगर विलोग नहीं दिया तो उसके बाद एक साथ या तो डिव यहां तो रिस्पांसरी आप लोगों को गौर्मेंट की बुशती है यहां तो में से एक कोशन आपको पूछन का चांस बहुत जाते हैं उसके बाद में लाफ कोश्चन इस एक्स्प्लेंग ताइपस ओफ फायर इंस पॉलिशी पॉलिशी भी आप लोगों करके जाए तो यही स्टेप से आप लोगों करो जो सब्सक्राइब करेंगे तो इसमें आप लोगों करना है तो इसमें आप लोगों के लिए पस तीन कोश्चन इस तो आप प्लीज तीनों कोश्चन को अच्छे से प्रिप्ले करके होगे तो सबसे पहला यह कोशिशन तुम्हारों कोश्चन में एक सरह न पिए दो कोश्चन दे है एक अटेंग करना तो उसके बाद में प्रिंसिपल सब्सक्रां इसके आप में पिंस्पल्स के उसको आपको आपको एक्स्प्लेंट करके लोगों इसके बाद में आपको बोल रहा है आप लोग टाइप सब्सक्राइब के वालों नहीं परता हो तोड़ा सब्सक्राइब उसको लिखके दिखाना बड़े एक्जामिनर को क्योंकि हमको उनसे मार्क से लेना है इन डिटेल्स मतलब बोल दिया तो मतलब आपको में हैं इसको भी लिखना है आपको तो यह सब और ऑल जो मस्टू लिस्ट आपको मैं प्रवाइड किया हूं और अपको अपको एक्जाम में आदे वाले हैं तो जो बच्चों लोगों का कुछ भी नहीं हो आपसे मैं रिक्व अबी भी टाइम बचा है आज कितना तरीक है छे तरीक है छे साथ आठ नौ को आपका एक्जाम है अराम से आप लोग अगर अपना लिख लोगे सब अपने कुप में ते आप देखो कि क्या क्या आपका हुआ है और जिसका कुछ भी नहीं हो उन्लों पस इतना करके जाओ त तो आपका डेफिनेटली आपको 80 माक का पेपर है सिष्टी आराम से दिल आएगा और अच्छे जाना चाहिए तो पूरा कर लीजिए मैं जिसको पहले से रखके उन्हों 75 बोलाना चाहिए 70 बोलाना चाहिए अराम से यह सब कोश्यन करके जाओं आपको डेफिनेटली माक्स बताएगे यह OCM का मश्यूलिस है आने वाले टाइक में SP, ECO, PK में भी मश्यूलिस देनेवाद यह पुड़ा एक्स्प्राइशन होने के बाद में आभी आपको मैंने बोला था वीडियो के एंट्स में मैं आपको Q1 & Q2 कैसा करना है तो first of all दोस्तों आप लोगों को यह सम Q1 & Q2 based on इसके उपर ही रहें अब्जेक्ट्वने भी आपको option दे रहेंगे कि क्या क्या है तो आपको समाझ में अगर अगर आप लोगोंने पॉल्ट होगे तो आपको आइडिया मेलेगा कि इसका answer क्या रहना चीए और second question में तो आपको अपर होना जाए आपको लिए अच्छा लागे रहेगा तो आप लोगों को लाइक करो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले एड़ा ने डाने वाले भी 工作 मैं सबस्ट्राओ अब माया हो जो आपको अने वाले एक्जामें बहुत जयादा है बार आ ताो अ्यंक्यू दोस्तों को सब्सक्राइब करो और अपने दोस्तों को से22 चलूरत है और आप लोगों चाहिई तो इसके बसोब लेडियों